हलो दोस्तों स्वागत है मेरे चैनल पर आज मैं बनाने वाली हूँ फ्राई भुट्टा चावल जिसे 36 गड़ में बगहारे भाथ या तरे भाथ कहा जाता है चलिए स्टार्ट करते हैं यह देखिए यह हमारा उबला हुआ भुट्टा इसे मैंने उबाल कर छील लिया है बारिक कटा हुआ धनिया पत्ती और हरी मिर्च और साथी लिया है दो उबला हुआ आलू अब मैंने तकडाही में तेल डाल दी है और इसमें मैंने डाला है जीरा तड़के के लिए फिर जीरा ब्राउन हो जाए तो इसमें मैंने डाला है घुट्टे का दाना और हरा मिर्च और लाल मिर्च अब मैं डाल देती हूँ इसमें उबला हुआ आलू जो मैंने पहले उबाल कर रखा था अब इसमें डालते हैं नमाक अब मैंने इसमें डाल दिया बारी कटी हुई धनिया पस्ती उसके बाद अब बची हुई चावल डाल दिती हूँ आप लोग चाहे तो हल्दी भी डाल सकते हैं अक्सर कभी कभार लोगों के घरों में रात का खाना बच जाता है तो इसे फेकना नहीं है आप लोग इसे फ्राई करके खा सकते हैं मैं अपने घर में इसी तरह से फ्राई करती हूँ देखे इस प्रकार से हमारा चावल फ्राई हो गया है आप भी अपने घर में ट्राई कर सकते हैं क्योंकि अलग अलग तरह से फ्राई करने से इसका टेश्ट अलग हो जाता है इसलिए एक बार बना कर ट्राई जरूर करें मेरी ये रेस्पी यदि आपको अच्छी लगे तो चनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक सेयर करना ना भूले इसी प्रकार की लिए रेस्पी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में